फिरोजाबाद के टुंडला में 35 वर्षीय युवक की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत से परिवार में कोहराम मचा। वहीं परिजनों का आरोप है कि कई दिनों से सूदखोर कर रहे प्रताड़ित मौके पर पहुँची पुलिस।
आपको बता दें कि यह घटना जनपद फिरोजाबाद के थाना टुंडला क्षेत्र के मेन बाजार गली बंशीधर की है, जहां एक संदिग्ध परिस्थितियों में युवक की मौत हो गई। वहीं परिजनों का आरोप है कि कुछ दिनों से कुछ दबंग लोग अपनी दबंगई के बल पर लेन देन के लिए युवक को प्रताड़ित कर रहे थे, जहां आज युवक मकान की सीढ़ियों से अचानक नीचे गिर पड़ा, जिससे युवक के दिमाग की नस फट गई और वहीं पारिवारिक जन तुरंत युवक को इलाज के लिए अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टरों के काफी प्रयास के बाद युवक को बचा जा नहीं सका। वहीं युवक की खबर परिजनों को मिलते ही परिवार में कोहराम मच गया और घटना की सूचना पर पहुँची पुलिस ने 35 वर्षीय युवक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल फिरोजाबाद भेज दिया है।
और ये दो तीन दिन से इसको कोई धमकी दे रहा था, लेन देन के चक्कर में कोई इसको धमकी दे रहा है। तो आज ये कहीं गया है, उसे मिल रहा है या क्या हुआ है, हम तो अभी आए थे, हमें मालूम पड़ी कि ये इसकी हालत बहुत सीरियस है, तो हमें तो ये हॉस्पिटल में मिला है। तो हम यहाँ से गए तो मालूम पड़ा कि ये यहाँ से घर पे ये आते गिर गया है, गिरते ही इसको लेके गए जेडएम में, और जेडएम में बताया है कि इसकी दिमाग की नस फट गई। दिमाग की नस फटने के बाद में उन्होंने कहा इसको आगरा ले जाइए। हम आगरा इसको लेके गए इमरजेंसी में। डॉक्टरों ने बहुत प्रयास किया इसको बचाने का, मगर वो लास्ट में डॉक्टर हाथ ऊपर करके उन्होंने बचा नहीं पाए।
BCN NEWS के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।
मथुरा जनपद के धाम गोवर्धन अन्योर परिक्रमा मार्ग में स्थित रामानंद आश्रम में मनाई जा रही रामानंदाचार्य जयंती महोत्सव के दौरान रामलीला के आठवें दिन लंका दहन का मंचन हुआ।
मथुरा जनपद के धाम गोवर्धन आन्योर परिक्रमा मार्ग में स्थित रामानंद आश्रम में मनाई जा रही रामानंदाचार्य जयंती महोत्सव के दौरान रामलीला के आठवें दिन लंका दहन का मंचन हुआ, जिसमें सीता की खोज में निकले हनुमान ने लंकापुरी की रक्षिका लंकिनी का वध करके नगर में प्रवेश किया, जहां उनका विभीषण से मिलन हुआ। वहीं हनुमान ने विभीषण से सीता का पता जानकर अशोक वाटिका में प्रवेश किया, जहां सीता के सामने श्री राम की दी हुई मुद्रिका को डालकर अपना परिचय दिया। फिर सीता की आज्ञा से अशोक वाटिका के फल खाने के बहाने हनुमान ने वृक्षों को तोड़ना शुरू कर दिया और रक्षकों को मारकर भगा दिया। ये सुनकर रावण अपने पुत्र अक्षय कुमार को सैनिकों के साथ वहां भेजते हैं, किंतु हनुमान उसका वध कर देते हैं। फिर रावण ज्येष्ठ पुत्र मेघनाथ को भेजता है। श्री राम का कार्य करने की इच्छा से हनुमान स्वयं को मेघनाथ के बंधन में स्वीकार कर रावण के समक्ष पहुंचते हैं, जहां रावण व हनुमान के बीच रोचक संवाद होता है। रावण के आदेश से हनुमान की पूंछ में तेल युक्त कपड़े बांधकर आग लगा देते हैं। हनुमान इससे लंकापुरी को ही जला डालते हैं। अंत में जानकी को कर उनसे चूड़ामणि पहचान स्वरूप प्राप्त कर श्री राम के पास प्रस्थान करते हैं। वहीं रामलीला देखकर श्रद्धालुओं द्वारा हनुमान जी और श्री राम के जय जयकार लगाए गए। यह रामलीला वृंदावन के आदर्श रामलीला मंडल के कलाकारों के द्वारा की जा रही है। इस मौके पर आश्रम के संरक्षक शंकर लाल चतुर्वेदी, आश्रम के अध्यक्ष पंडित राकेश चतुर्वेदी, कार्यक्रम संयोजक सत्यम ऋषभ चतुर्वेदी, आश्रम की कोषाध्यक्ष संगीता चतुर्वेदी, पूजा चतुर्वेदी, कंचन वेदई चतुर्वेदी ध्यान चतुर्वेदी राकेश पाठक श्रद्धालु भक्त मौजूद रहे। BCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।
युवजन सभा के प्रदेशाध्यक्ष अरविंद गिरी आज महोबा पहुँचे। सपा और युवजन सभा कार्यकर्ताओं ने गाजे बाजे फूल मालाओं के साथ जोरदार स्वागत किया। पंचायती चुनाव को लेकर कार्यकर्ताओं की जीत का मंत्र दिया तो वही भाजपा कांग्रेस को आड़े हाथ लेते हुए जमकर निशाना साधा।
यूपी के महोबा पहुँचे सपा युवजन सभा के प्रदेशाध्यक्ष ने सपाइयों को प्रेरित करते हुए कहा कि किसान आंदोलन को लेकर गांव-गांव में बढ़ावा दिया जाए। सपा कार्यकर्ता किसानों के समर्थन में उतरकर बीजेपी सरकार को घुटने टेकने पर मजबूर कर देंगे। कांग्रेस का प्रदेश में कोई जनाधार नहीं है, जिसके चलते उसके नेता कुछ भी बोलते रहते हैं। बीजेपी ने न्यायपालिका का दुरुपयोग करके आजम खान और परिवार पर मुकदमे दर्ज कराए है। सपा 2021 में सत्ता में बहुमत में आते ही आजम खान साहब के बारे में मुकदमे वापस ले लेगी। BCN NEWS के लिए महोबा से नितिन नामदेव की रिपोर्ट।
मथुरा पार्षद की पुत्री के उपचार में बरती गई लापरवाही को लेकर गुरुवार को भाजपा के पूर्व महानगर अध्यक्ष और कई पार्षदों ने जमकर जिला अस्पताल में हंगामा काटा।
मथुरा पार्षद की पुत्री के उपचार में बरती गई लापरवाही को लेकर गुरुवार को भाजपा के पूर्व महानगर अध्यक्ष और कई पार्षदों ने जमकर जिला अस्पताल में हंगामा काटा और मुख्य चिकित्सा अधिकारी कक्ष में शिकायत के दौरान जिला अस्पताल के एक चिकित्सक द्वारा भाजपा पार्षद से अभद्रता की हालत बिगड़ने के बाद भाजपा के पूर्व महानगर अध्यक्ष ने जैसे तैसे मामला शांत किया। प्राप्त जानकारी अनुसार पता चला है कि थाना यमुना पार क्षेत्र के अंतर्गत गोमती विहार निवासी भाजपा पार्षद चंद्र प्रकाश पाराशर की आठ वर्षीय बेटी वंशिका को बुधवार की शाम करीब पाँच बजे पड़ोस में रहने वाले कुछ लोगों ने ईंट मारकर घायल कर दिया था, जिससे घायल बालिका के आठ टांके आए और एक इंच गहरा घाव उसके सिर में हो गया। पार्षद ने बताया कि बुधवार की शाम बालिका को अस्पताल के महिला सर्जिकल वार्ड में भर्ती कराया तो सुबह साढ़े ग्यारह बजे तक उसे देखने कोई चिकित्सक नहीं पहुँचा, जबकि बालिका की दशा लगातार बिगड़ती जा रही थी। इसकी सूचना मिलने पर भाजपा के पूर्व महानगर अध्यक्ष चेतन स्वरूप पाराशर, पार्षद अशोक शर्मा, विजय शर्मा, मदन मोहन श्रीवास्तव, अजय सिंह व कई भाजपा नेता गुरुवार की दोपहर सीएमएस डॉक्टर मुकुंद बंसल से इसकी शिकायत करने पहुँचे। तो सीएमएस ने अपने पुराने अंदाज में उन्हें टालने का प्रयास किया और कहा कि देख लेंगे। इस पर भाजपाई भड़क गए और उन्होंने हंगामा करना शुरू कर दिया। इस दौरान जिला अस्पताल के एक चिकित्सक ने चिकित्सकों का पक्ष लेते हुए भाजपाइयों से तकरार की तो वह गुस्से में आ गए और स्वास्थ्य कर्मियों में हड़कंप मच गया। लेकिन बाद में पूर्व महानगर अध्यक्ष ने स्थिति बिगड़ते देख मामला शांत किया। तब जाकर सीएमएस अपने दल बल के साथ महिला सर्जिकल वार्ड पहुँचे, जहाँ बालिका भर्ती थी और तुरंत बच्ची का सीटी स्कैन कराया गया और डॉक्टरों की टीम उपचार के लिए लगाई गई। तब कहीं जाकर भाजपा शांत हुई। BCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।
मेरठ विकास प्राधिकरण के भ्रष्ट अफसरों ने लूट ली रिक्शा चालक के जिंदगी भर की कमाई। अब रिक्शा चालक अधिकारियों के चक्कर काट काट के थक गया है, लेकिन पाई पाई जमा करने के बाद भी दंपति को मकान नहीं मिल पाया।
मेरठ की कमिश्नरी चौराहा पर पहुँचे रिक्शा चालक मनोज कुमार ने बताया कि उसने दुर्बल आय के मकान के लिए मेरठ विकास प्राधिकरण में तीन लाख से अधिक रुपए जमा किए हैं। पाई पाई जोड़कर रिक्शा चलाकर मेहनत मजदूरी करने के बाद खून पसीने की गाड़ी कमाई को मेरठ विकास प्राधिकरण को दे दिया। लेकिन जब मकान लेने का नंबर आया तो वह गंगानगर आवास योजना में पहुँचे और यहाँ आकर उनको पता चला कि उनके मकान पर किसी ने कब्जा किया है। इस बात की जानकारी होते ही मनोज अपनी पत्नी को रिक्शे में बिठाकर मेरठ विकास प्राधिकरण पहुँचे और अधिकारियों से इस बाबत गुहार लगाने की कोशिश की, लेकिन वरिष्ठ अधिकारी नहीं मिल पाए, जबकि निचले स्तर के अधिकारियों ने दंपति के साथ अभद्रता करते हुए उन्हें भगा दिया। इधर इस मामले के सामने आने के बाद एक बार फिर मेरठ विकास प्राधिकरण और उसके अधिकारियों पर सवाल खड़े होने शुरू हो गए हैं।
एमडीए के चक्कर इसलिए काटे जा रहे हैं क्योंकि मेरी रजिस्ट्री हो चुकी है, मकान मेरा है, उसमें किसी और का काबिज कर रखा है। मुझे तो मैंने तो एमडीए से मकान लिया, मुझे अपना मकान चाहिए। मैंने करीबन आठवें महीने में पेमेंट कर दिया इसका, जो गई है साल 2020 में। आठवें महीने में मैंने सारा टोटल पेमेंट हो चुका। उसके बाद में मेरी ये रजिस्ट्री हुई है, सारा पेमेंट तीन लाख दस हज़ार रुपये जमा हो चुका।
BCN NEWS के लिए मेरठ से संवाददाता की रिपोर्ट।